Hello What's Up Gamers, क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, खेल रहे हो ना, खेलते हो, तो भे, आज मैं वापस बात करने वाला हूँ मुंबई कालीज के बारे में, ठीक है, तो, नहीं भाई, मस्ती कर रहा हूँ, ठीक है, तो अभी मुंबई कालीज के बारे में दो वीडियो नहीं आएगी ये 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 आफ ये आफ दे स्नेक और नाइट मेर अट नॉर्ट पॉइंट करके डी एलसी वो दो डी एलसी करने बाखी है लेकिन भाई साथ इस गेम के बारे में भाई मैं क्या ही आपको मता हूं ये गेम काफी जादा अच्छा गेम है और मैं ये भी बूलूगा कि यार ये क अगर अपन सीधा वीडियो पर जाते भाई ये गेम के बारे में बात करते हैं तो अगर आपको हाई लेवल पर बता दूंगे तो इस स्टोरी है कि अपने पूलीस आफिसर रहते ठीक है अपना नाम रहता है वे शिन अपन क्या करते कि भाई अपन एना एक गैंग रहती है उस वो गैंग को अबन इल्फिल्ट्रेट करते हैं तो अपना मेन गोल यही रहता है कि गैंग का जो मेन लीडर है गैंग का जो मेन बॉस है उसको पकड़ना ठीक है यह स्टेट फॉरवर्ड स्टोरी अभी मैंने आपको बताई एकड़म हाई लेवल पे इन डेप में नहीं बताऊँगा स्पोईलर्स कुछ नहीं दूँगा आपको लेकिन एकड़म स्टेट फॉरवर्ड स्टोरी आपको लग रही है लेकिन जैसे जैसे आप खेलोगे ना भाई आपको बता चलिया कि यह कितना टीप है और इसमें कुछ ट्विस्ट भी आते जो काफी इंट्रेस्टिंग है आपको एमोशनल भी करेगा आपको एनरेजट भी करेगा यह गेम और एक और चीज़ों जो यह लगता है आप बोर नहीं होते हो हाला कि कुछ एलिमेंट्स आपको लगेंगे की रेपिटिटिव है बट वो आपको बोर नहीं करेगे ठीक है और यह गेम की खासियत यह है ना कि इस गेम के जो साइड मिशन जो है वो भी काफी एंगेजिंग है स्ट्रीट रेस हो गया कैरियो की हो गया प्लस सबसे फेवरिट चीज इस गेम में क्या है पता है कॉक फाइट यह वाली नहीं यह वाली ठीक है जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप एक पुलीस ओफिसर हो तो भाई इसमें कैसा सीन है ना कि आपको जो है में स्ट्री आपकी जाएगी कि मतलब हैppen गांग मेंबर के साथ इंफिल्टरे Dow कि आप गांग गंग में गुष जाते हो ठीक है तो आपको गैंग वाले मिशनें रते हैं प्लस सेंस आप एक पुलीस ओफिसर हो आपको pakिश होती है बड़ काफी engaging हो काफी मज़ेदार होती है ठीक है और यह हो गए gameplay की बाद तो gameplay के बाद मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूंगा कि इसका combat ठीक है तो इसका combat इतना जादा बढ़िया है अगर आपने Mad Max अगर आपने Batman के Arkham सीरीज खेले हो तो आपको पता है कि उसमें hand-to-hand combat कैसे रहता है वैसे इसमें जादा focused है और तुब ऑनेस्ट मुझे अभी ऐसे लगने लगा है यह गेम खेलने के बाद की आइफ प्रिफर hand-to-hand combat more than guns combat ठीक है मतलब जो गोली बारी करते उसे जादा यह हाई-to-hand combat में जो मज़ा आता है आप इसमें कैसा सीन है कि आप जो जो माशल आर्ट में combat सीखे हो आपने जो जो माशल आर्ट में आपने combat सीखा है वो सारी चीज़े आप इसमें कर सकते हो और इसमें जो यह लोग ने एनवार्मेंटल कॉमबैक का टच दिया है जैसे कि बाई किसी बेगो उठाके कचरे के डबे में डालो बंदेगो उठाके मच्छी से मारो बंदे रखाके मच्छी जहापे इस पर टांगल उस पे लटका कितना बढ़िया लगता और कितना रिफ्रेशिंग है मतलब यह सारी चीज़े मैंने तो अभी तक आज तक मतलब किसी पहले वाले गेम में खेली नहीं है तो इसके लिए जो कॉमबाट इसका है मुझे काफी जादा बढ़िया लगा और एक और चीज में आपको बताना चाहू एक अंडर रिटेट चीज यह है कि भाई आप जब गाड़ी चलाते हो चलाते तो जो रेडियो पे जो गाने बचते है ना वह भी काफी बड़ी है कभी कभी तो या मैं बस यह गेम खेलता हूं गाड़ी चलाने के लिए जिसमें सिवह मैं गाने सुनू भाई इसमें मतलब Chinese music है जैपनी इंग्लिश मुझी चीज बाइन की सिए सारी चीजह मैंने कई देखा किसी बिए फोग जो नोचे डेल ग Chang인이 अच्छा है ब्लस यह को देखने में जो यह का डिएट किसा मतलब देखने में कुछ ना कुछ घि रहता बहुत लोग NPCs हो गया, food stalls हो गए, कुछ ना कुछ कोई चोरी करके जा रहा है, कोई food stall पे चिला रहा है, या फिर आप बस ऐसे रस्ते पे जा रहा हूँ, आपको पकड़ेंगे, मारना चालू करेंगे, तो आप उनको मारोगे और मारने के बार आपको बाजू में suitcase दिखेगा suitcase में आपको 50,000, 10,000 ऐसे कुछ मिल जाएंगे, पैसे, तो ये सारी चीज़े ना इसमें बहुत रहता है, तो ये map भले ही छोटा हो, पर इसमें करने के लिए बहुत सारी चीज़े, और side missions हो गए, side missions भी ना ये game के आपको ऐसे bore नहीं करेंगे, समझ रहेंगे, बहुत कुछ आपको इसमें एंगेजमेंट रहने का जो पॉइंट एन ए गेम में बहुत जादा एंगेज रहते हो, ठीक है, आपार्ट फ्रॉम में स्टोरी, में स्टोरी के बात भी आप बहुत सारी चीज़े जो कि आप कर सकते हो, उसमें प्लस इसमें जो तो डील्स ये ये रोफ दस सब्सक्राइब करने वाला हूं और एक और चीज़ में नहीं अच्छी लगी वो की है सम्टाइम्स ना कभी-कभी वो मेरे खेलने के स्टाइल का इसू या मेरा स्किल इसू हो सकता है बट कभी-कभी मुझे ऐसे लगता है ना कि या चभू में हिट मतलब ही रेजिस्टेशन है ना वो कभी-कभी लैक मतलब कभी-कभी वो रेजिस्टर ही नहीं होता है समझ तो मतलब ऐसे दो तीन पॉइंट से जो साइड मिशन में कर रहा था जिसमें भाई 60 या 30 लोगों को मारना था मुझे एक चाकू से तो तभी-कभी-कभी लग रहा था कि भाई मैं जो डिफे आ यह यás मैं देखने जायर खो यह तो स्टोरी वाइस काफी एच्छ McMजिक फिक काफी और अच्छा था आघिसा अजोडिए पामना अटाइन ग्रापने इस State Means झाल